इस वचन को, परमेश्वर की पवित्र कलाम को, पवित्र बाइबल को हाथों में उठाएँगे, आज अंगीकार करेंगे। परमेश्वर ये तेरी ओर से दिया गया वचन है पिता परमेश्वर, ये सच सही मार्गों में चलने के लिए तेरे वचन, पवित्र वचन मुझे चलाता है और सिखाता है पिता परमेश्वर। शैतान अंधकार के अधलोक की शक्तियों का प्लान मेरे लाइफ में एक्टिवेट नहीं हो सकता, क्योंकि मैं इस वचनों के द्वारा उस सब शैतानी बातों को काटता हूँ। और जो वचन आज मेरी लाइफ में बोया जाएगा, तीस साठ नहीं, वो सौ गुना रिजल्टों के साथ आएँगे और ब्लेसिंग्स में मैं और मेरा घराना बढ़ेंगे। और आज डिक्लेयर करो, जो वचन आज मैं रिसीव करूँगा और फलों को लेके आएँगे। जैसे हम परमेश्वर की ब्लड पावर के बारे में सीखते आ रहे पिता परमेश्वर, वो लहू जिंदगी देता है पिता परमेश्वर, क्योंकि हमने सीखा लाइफ ब्लड में है और यीशु ने ऑलरेडी उस ब्लड को हमारे लिए बहाया हुआ है। और जो भी उस ब्लड को पुकारता है, जो भी उस लहू को रिसीव करता है पिता परमेश्वर, वो आनंद जीवन पाते ही यीशु के सामर्थ्य नाम से। धन्यवाद पिता। हेल्प अस ओ लॉर्ड, आज की इस वचन के द्वारा हमें लीड करना, गाइड करना, अगुवाई देना, यीशु के सामर्थ्य नाम से प्रार्थना मांगते, आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया, हालेलुया। यीशु के सामर्थ्य नाम से एक दूसरे को स्वागत करेंगे, बोलेंगे आपका स्वागत है आज परमेश्वर की प्रेजेंस में। बोल भाई, पड़ोसी को बोला आपका स्वागत है आज प्रभु की यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से। बोला आज परमेश्वर तुझे ब्लेस करे, आशीष करे, अनुग्रह करे, तेरी लाइफ को बदले यीशु के सामर्थ्य नाम से। आपके लाइफ ब्लेसिंग्स होंगे, उसको आशीष दो, अनुग्रह दो। जैसे आप आशीष अनुग्रह को रिलीज करेंगे, उसके लाइफ आशीष में अनुग्रह में बढ़ेंगे यीशु के सामर्थ्य नाम से। केवल आप नहीं, जिसको आप आशीष देता है वो भी ब्लेस्ड, अनुग्रह, आशीष जिंदगी में जाएँगे यीशु के सामर्थ्य नाम से। आमीन, आमीन, आमीन। मैथ्यू, मत्ती सुसमाचार अध्याय 26, मैथ्यू, अ, 26, बुक ऑफ मैथ्यू अध्याय 26 28 पढ़ लीजिए। बुक ऑफ मैथ्यू 26 28 और इब्रानियां अध्याय 2 और 3। Book of Matthew chapter 26 verse 28, इब्रानियां 2 का 3 पढ़ लीजिए। बुक ऑफ मैथ्यू 26 28 खोल दीजिए आप, तब तक स्क्रीन में भी आ रहे होंगे।
बुक ऑफ
क्योंकि यह वाचा का मेरा वह लहू है जो बहुतों के लिए पापों की क्षमा के निमित्त बहाया जाता है। मैं तुमसे कहता हूं कि दाख का यह रस उस दिन तक कभी ना पियोगे और जब तक
26, 28 में लिखा है, क्योंकि ये मेरा लहू है जो एक नई वाचा की स्थापना करता है, जो बहुत लोगों के लिए बहाया जा रहा है ताकि उनके पापों की क्षमा करना संभव हो सके। इब्रानियों 2:3, How shall we escape if we ignore so great salvation? This salvation which was first announced by the Lord was confirmed to us by those who heard him. तो हम कैसे बच पाएंगे? इस उद्धार की पहली घोषणा प्रभु के द्वारा की गई थी और फिर जिन्होंने इसे सुना था उन्होंने हमारे लिए उसकी पुष्टि की है। अब कितने लोग आज फर्स्ट टाइम आए होंगे Church में? फर्स्ट, फर्स्ट टाइम आए होंगे आप पहली बार। और बपतिस्मा कितने लोगों ने नी-, लिया नहीं? बपतिस्मा लिया नहीं। अब बहुत बार, अ, हो सकता है जब लहू या आप बैठिए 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 बैठिए, थैंक यू। अब बहुत बार लहू की बात, आप जगह एक नया जगह जा रहे हैं, लहू की बात सुन रहे हैं, सोचेंगे यार ये क्या है, कौन, कौन की बात सुन रहे हो जी, ये क्या चीज है क्या नहीं है। प्रभु यीशु ने, मैं आपके लिए छोटी सी एक इंट्रोडक्शन देता हूं। प्रभु यीशु ने मेरी और आपकी पापों से धोके हमें शुद्ध करने के लिए कैलवरी क्रूस में अपने लहू को बहाया। उस लहू ने हमें बचाया। सबको, मेरी और आपकी पाप, हमारी सबकी पापों से हमें बचाने के लिए किसी ना किसी को फाइन देना जरूरी है। आपने हेलमेट रख के नहीं आया, कभी पुलिस ने पकड़ा, फाइन लिया होगा ना, 500 रुपए, 1000 रुपए लिया नहीं लिया? छोड़ दिया आपको, भैया जरा छोड़ दो प्लीज, क्योंकि फाइन किसी न किसी को छोड़ते तब है जब लोकल वाला होगा, किसी ने 500 सौ भैया भैया बावी से किसी किसे बता दिया होगा, किसी उधर का बंदे सब छोड़ा होगा, वो तो इस देश में थोड़ा बहुत चलता है, बट एक्चुअल छोड़ सकता है, पा-, वो तो छोड़ दिया, मर्डर से छुड़वाएगा, बड़ा काम किया, बड़ा उल्टा सीधा काम किया, छोड़ जाएगा नहीं, क्योंकि किसी न किसी को तो फाइन पे करना जरूरी है। यीशु ने खून के द्वारा मेरे और आपका फाइन पे किया, और उस लहू में बहुत पावर है, ताकत है, और परमेश्वर का उस ब्लड, जब हम उसके बारे में सीखते हैं, मसीह को, अ, हम सबको बनाए बनाए आशीष पसंद है ना बहने, आज घर पे आप जाएंगे अच्छा लगेगा ना, किसी ने खाना बना के रखा होगा तो उसको उठाना है, खाना है, कुछ करना ही नहीं, अच्छा लगता है ना, कुछ करना ही नहीं, मेहनत नहीं करना। बहुत बार हम भी मसीह भी डिटेल्स में, और आपने ऐसे कर दिया, बनाया बनाया चीज सीखा, एक दिन बनाने वाले आपके पास है नहीं और खाना उस दिन बनाना पड़ेगा, क्या होगा? आपको बनाना नहीं आता तो क्या करेंगे आप? फंस जाएंगे ना उस दिन तो।
बहुत बार मसीह को ब्लेसिंग, आशीष, अनुग्रह, वही चीज मैं आज आपको बता रहा हूं, आप ब्लेसिंग, आशीष, अनुग्रहों में हमेशा कैसे बने रहेंगे। जिसको ब्लड की नॉलेज है, जिसको यीशु का लहू के ताकत पता है, वो हमेशा उस कवरिंग में और ब्लेसिंग और आशीष में रहेंगे। उसकी जिंदगी से आशीष आता जाता नहीं रहेगा। अब बहुत Church चक्कर लगाया होगा, बहुत धार्मिक स्थान चक्कर लगाया होगा, बट जो Jesus क्राइस्ट ने जो काम किया वो कोई और नहीं कर सकता। कोई बाबा, कोई सेलिब्रिटी, कोई आपका फेवरेट व्यक्ति, कोई भी वो लहू नहीं बहा सकता। और उनका बहाने से भी उस लहू में कोई ताकत नहीं है, पावर नहीं है। बट जब आप, आप यीशु का लहू को समझते हो, आपके लिए क्या-क्या करा रखा है, फिर आपकी लाइफ में आशीष आएंगे, अनुग्रह आएंगे, दया आएंगे, सामर्थ आएंगे। आज ऐसे सात काम हम देखेंगे। मैंने पिछली संडे भी थोड़ा बहुत उसके बारे में बताया। जो यीशु मसीह का सैल्वेशन या उद्धार, वचन में लिखा हुआ सो ग्रेट सैल्वेशन, उद्धार आता है। उद्धार का मतलब, उद्धार का मतलब क्या है? जब आप उद्धार सुनते हो आपको क्या समझ आता है? उद्धार बोल सकते हैं आप? उद्धार सुन लिया, उद्धार, उद्धार हो गया, उसका, उसका मतलब आम भाषा में एक गरीब परिवार से एक लड़का को अच्छा नौकरी लग गया, लड़की को अच्छा नौकरी लग गया, उस परिवार में तरक्की आना शुरू हो गया। उनकी हम बोलते हैं यार इस घर में क्या आया, उद्धार हो गया भाई, ये तो चलना शुरू हो गया क्योंकि पैसा वैसा आ गया, गरीबी हटना शुरू हो गया। उद्धार वो तो हो गया पैसे के बाद, बट जब हमारे लाइफ में यीशु आता है, वो हमारी बीमारियों से हमें उद्धार देता है, छुटकारा देता है, गरीबी से उद्धार देता है, हमारी चारों एरिया में वो उद्धार लेके आता है। इसलिए जिसके घर पे, जिसकी जिंदगी में उद्धार होता है, ये सब लहू के द्वारा ही पॉसिबल है। और उद्धार होगा आपकी जिंदगी का, परिवार का, फाइनेंस का, हर एरिया का, हर क्षेत्र का उद्धार हो सकता है। यशायाह अध्याय एक। आपने संडे इधर सभा अटेंड करने के बाद घर पे जाके यूट्यूब में भी दोबारा सुन रहे हो ना ये सरमन, आप सुनना, क्योंकि बहुत बार आप एक बार बैठते हो सुनते हो, आप रिसीव नहीं करता। कभी कुछ सुनते हैं भूल जाते हैं, कभी कुछ हमने सुन लिया भूल गया जी, कभी कभी उस चीज में ध्यान नहीं दिया, उस चीज सुना उस टाइम हमारे दिमाग में क्लिक नहीं हुआ, बट जब दोबारा आप सुनते हो उस टाइम वो आपको ब्लेसिंग्स, आशीष, अनुग्रह में बढ़ाएगा। यशायाह अध्याय एक अठारह, book of Isaiah chapter one verse eighteen, book of Isaiah chapter one verse eighteen पढ़ लीजिए,
यहोवा कहता है, आओ हम आपस में वाद विवाद करें। तुम्हारे पाप चाहे लाल रंग के हो तो भी वे हिम के समान उजले हो जाएंगे, और चाहे अर्गवानी रंग के हो तो भी वे ऊन के समान श्वेत हो जाएंगे।
एक और बार पढ़ लीजिए।
यहोवा कहता है, आओ हम आपस में वाद विवाद करें, तुम्हारे पाप चाहे लाल रंग के हो तो भी वह हिम के समान उजले हो जाएँगे, और चाहे अरगवानी रंग के हों तो भी वह ऊन के समान श्वेत हो जाएँगे।
मेरी और आपकी सबकी लाइफ में पाप है। हमारे लाइफ में क्या है? अब यीशु में आने के टाइम में उस पाप को परमेश्वर धोके शुद्ध करता है और हमें माफी भी दिलवाता है। मैंने पिछली संडे बताया, एक हस्बैंड घर आया, देखा वाइफ ने पकड़ा गया, वाइफ एक गलत काम किया गया, आ, व्यभिचार किया गया, पकड़ा गया, प-, पड़ोसी को पता चला, लोगों को पता चला, सबको पता चला, लड़ाई हो गया, गुस्सा हो गया, घर पे भेजा गया उसको। लोगों ने सोचा ये डिवोर्स होगा अभी, बट चार दिन के बाद हस्बैंड गया उस वाइफ के घर पे, उसको लेके आया, बोला मैंने तुझे माफी दे दिया, लेके आया। बहुत बार हमें सुनने के टाइम मूवी जैसे लगेगा, बट Jesus क्राइस्ट ने एक काम मेरे और आपके लिए किया, क्योंकि हमारी पाप इतनी ताकतवर, इतनी ज्यादा है, उसका माफी नहीं दे सकता। आपका पाप बहुत सीक्रेट पाप है, ब्लू फिल्म हो सकता है, पोर्नोग्राफी हो सकता है, नशा हो सकता है, मर्डर किया होगा, चोरी किया होगा, किसी का काटा होगा, कुजली किया होगा, चुगलखोरी किया होगा, पता है क्या क्या नहीं मुझे पता नहीं। घमंड का पाप होगा, घमंड सबसे बड़ा पाप है। आप सोचते हो ना मर्डर व्यभिचार सबसे बड़ा पाप है, बट मैं आज आपको कह रहा हूं घमंड सबसे बड़ा पाप है। बोलो पड़ोसी को, सबसे बड़ा पाप घमंड है। अहंकार, अहंकार, अहंकार। बोलो पड़ोसी को, बोल तेरे लिए नहीं बोल रहा, मेरे लिए बोल रहा हूं, तेरे लिए नहीं बोल रहा है, मेरे लिए बोल रहा हूं। सबसे बड़ा पाप है अहंकार। थोड़ा आशीष आ गया, थोड़ा अनुग्रह आया, अलग-अलग तरीके से गरीबी से बाहर आया, शादी हो गया, नौकरी लग गया, शोपा हो गया, घर ले लिया, गाड़ी ले लिया, आ, कुछ आशीष हो गया, बच्चा अच्छा निकल आ गया, अहंकार, घमंड, अलग-अलग। और बिना कुछ कारण से भी अहंकार हो सकता है। ये तो मैंने ज्यादा देखा है। आ, कोई आश कुछ नहीं कुछ बंदे के लाइफ में, बट फिर भी अहंकार होता है। सबसे बड़ा पाप है अहंकार, अहंकार, प्राइड, घमंड, उसको कम करना है। सो इस सब पापों से धोके हमें शुद्ध करना परमेश्वर ही कर सकता है। तो यीशु ने आपको माफ किया गया। यीशु ने आपको क्या किया इस लहू के द्वारा? माफी। आपको इस चीज को समझना बहुत जरूरी है। आप फॉरगिवन व्यक्ति, आपको माफी मिल चुका है, ये ब्लड ही कर सकता है। सबसे बड़ा मिरेकल क्या है इस धरती का? सबसे बड़ा मिरेकल क्या है? सबसे बड़ा मिरेकल है मेरे और आपकी पापी जैसे बंदे को उद्धार देना, सैल्वेशन देना, हमें उद्धार मिलना है, सबसे बड़ा मिरेकल है, सबसे बड़ा ग्रेटेस्ट मिरेकल है। क्योंकि ये पॉसिबल ही नहीं है, किसी के पास ताकत नहीं, हिम्मत नहीं है। बाकी सारे आप बोल सकते हैं, बहुत सारे बाबे निकल आते हैं मुंह से, एप्पल निकालते हैं, हाथ से सोना निकालते हैं, सब चलता है। आप, हमने सुना, देख के आया, अलग अलग लोग निकल आते हैं अलग अलग टाइम पे, हो सकता है कुछ सच भी होंगे, बट उससे मेरा और आपकी लाइफ में क्या होगा? हाथ से माला निकल गया, अलग अलग चीज ने, तो क्या हो गया? बट मिरेकल मिलना, मुझे और आपको आशीष मिलना, अनुग्रह मिलना, हमारी पापों से धोके हमें शुद्ध करना, एक व्यभिचारी व्यक्ति को पाप देना, एक चोर व्यक्ति को म-, मुक्ति देना, एक बंदे को आशीष देना, अनुग्रह, उसका लाइफ चेंज करना, ये सबसे बड़ा मिरेकल है, ग्रेटेस्ट मिरेकल है।
मुझे और आप, मुझ जैसे आप जैसे पापी, एडिक्ट, नशेड़ी, अलग-अलग बैठते हैं। हमारे क्वालिफिकेशन अलग-अलग अलग-अलग है, अलग-अलग अलग लोग। जैसे कुछ बंदा अपने क्वालिफिकेशन लिखता है ना, B A, M B A, L L M, M B A Harvard से किया, तो अपना क्वालिफिकेशन के लास्ट में पाप का संख्या आता है। बट Jesus क्राइस्ट ने हमें धोया, हमें जस्ट माफी दिया परमेश्वर ने, वो धोके शुद्ध किया। आपने आपका पाप का रिपोर्ट परमेश्वर के सामने गया। कल तक यीशु मसीह के सामने रिपोर्ट आया, जिस दिन आपने बपतिस्मा लिया ना, उस दिन शाम को हेवन में रिकॉर्ड चला गया। आपका नाम है स्मिता, बरका, विक्की, गौरव, और कल तक ये नाम था। प्रभु ने पूछा, अरे भाई ये पन्ने में क्या है, आज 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 लहू लगा हुआ है। बोला ये इन्होंने तो आज यीशु मसीह को स्वीकार किया, बपतिस्मा लिया जी, इसलिए उनके नाम के ऊपर लहू है, यीशु का लहू है, उसका पिता परमेश्वर का बेटे का लहू है, इसलिए मुझे और आपको माफी मिलता है। Only blood can wash away our sins. मेरी और आपकी पापों को, इसको आप दिमाग में घुसाओ। फर्स्ट टाइम आप आए होंगे, पहली बार आए होंगे ना, आपका फेवरेट सेलिब्रिटी, ना आपका फेवरेट पास्टर, ना आपका फेवरेट धर्म, ना आपका फेवरेट बाबा, कोई ये काम नहीं कर सकता, क्योंकि परिपावन लहू केवल यीशु में। वो क्यों परिपावन है, मैंने हमने सुना वो कैसे प्रेशियस लहू है, वो अनमोल लहू क्यों हो चुका है। और ये only Christ Jesus can do it. पूरा मिटा सकते हैं और माफी भी दे सकता है। और जीवन की किताब में आपका नाम लिखा गया, कहां पे? हेवन में, स्वर्ग, स्वर्ग में एक किताब है। कौन उसका है जिसको जीवन देना है, कौन यीशु का नहीं है, किसको नरक में जाना है, रिकॉर्ड मेंटेन्ड है। और आपका नाम उस पाप की किताब से उठा के जीवन की किताब में लिखा गया। वो किससे, कौन सी कलर कौन सी है उस, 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 उस इंक का कलर कौन सी है? हाँ, लाल, ब्लड की कलर है। और Jesus क्राइस्ट की वो है, क्योंकि उस पन्ने में जिसका नाम आ जाता है वो अनंत जीवन पाता है। उसको इस धरती में भी Blessed Life जिएंगे। इस धरती में आप बीमारी के साथ जीने की जरूरत नहीं है। इसलिए जैसे आप क्राइस्ट में आते हैं, आप गवाहियां क्यों सुनते हैं? पिछली संडे भी गवाही सुना, एक सिस्टर का एक आंख दिखता नहीं था, अनॉइंटिंग oil से प्रार्थना हुआ, उसका आंख दिखना शुरू हुआ। गवाहियां सुना ना आपने, देखा आपने, और कैसे ये यीशु का लहू को पुकारते हो, वो काम होता है आपकी लाइफ में, आपकी परिवार के लाइफ में। सो आज आपको समझना है, आपको सैल्वेशन देता है, उद्धार देता है, माफी रिसीव करता है। आपको शैतान आके बोलता है तू पापी है, बोलना मैं पापी नहीं हूं, आपको गिल्ट फीलिंग दिलाता है। धरती में जादू टोना करने की जरूरत नहीं, क्योंकि Jesus ने एक बार कर चुका है, इट इज फिनिश्ड, एक ही काम हो चुका है। आपने पोर्ट्रेट देखा होगा ना, किसी पिक्चर, जिसी बड़े, आ, बंदे ने पिक्चर बनाया हुआ किसी का, देखते होगा ना आप, आ, आ, क्या बोलते हैं, मडोना, क्या उसका नाम क्या फेमस है, मोनालिसा पिक्चर, ऐसे देखा होगा ना, बड़े बड़े पेंटिंग्स, पेंटिंग देखा होगा ना, उसके लास्ट में एक बंदे साइन किया होगा ना। साइन कब करते हैं वो?
पिक्चर शुरू करने के टाइम या पिक्चर खत्म होके परफेक्ट सब करने के बाद वो अपना साइन करता है। उसका मतलब इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं। Jesus क्राइस्ट ने भी वो काम किया, लहू बहाया, खत्म, बोला इट इज फिनिश्ड, और कुछ काम की जरूरत नहीं है, कुछ करना है। आप पुकारते हो यीशु को, इट इज फिनिश्ड, आपकी पाप भरा हुआ जिंदगी फिनिश्ड, आपको नई जीवन देता है, न्यू लाइफ देता है। और लहू और भी काम करता है, वो हमें नई जीवन देता है। आपके हाथों में न्यू नियम है ना, नया नियम है बाइबल में, हर बाइबल में है नया नियम, और पहली बार आते हैं हम उनको नया नियम देता है। नया क्या होता है? कितनी लड़कियों का शादी नहीं हुआ, लड़के लड़कियां शादी नहीं हुआ, हाथ नहीं उठाया तो मैं पूछूंगा हस्बैंड कहाँ, कहाँ है तेरा, वाइफ कहाँ है पूछूंगा। आपको रि-, एक रिश्ता आया, अ, बोला जी लड़का एक हाथ नहीं है और दो शादियां हो चुका है, ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है, वो बीवी को कभी कभार मारता है, कभी कभार मतलब दिन रात मारता है कभी कभार, और नौकरी भी कभी कभार करता है, साल में एक आध बार करता है नौकरी में, और गरीबी परेशानी में। कितने लोग ऐसे रिश्ते में जाना चाहते हैं जिसके लाइफ में प्रॉब्लम है? बट सोचना आपकी लाइफ में इतनी प्रॉब्लम होने के बाद भी यीशु ने आपको अपनाया। आपकी लाइफ में प्रॉब्लम है ना, बहुत कुछ प्रॉब्लम है, उसके बाद भी यीशु ने क्या किया? आपको अपनाया। आप और मुझ जैसे बंदा जिसके लाइफ में पचासों पंगे, पचासों प्रॉब्लम है, और लाइफ हम सोचते हैं नई तरीके से कैसे शुरू होगा, ये क्राइस्ट वाला मैं तुझे नई जीवन दूंगा, नई जीवन दूंगा, नई जीवन दूंगा। ये कैसे होता है पता नहीं। मैंने साढ़े उन्नीस साल की उम्र में जब यीशु मसीह ने मुझे उठ-, स्वीकार किया, उसको जिंदगी दिया, लाइफ में व्यभिचार हद, ब्लू फिल्म, लड़ाई झगड़ा, पुलिस केस, परेशानी, इश्यू, मर्डर छोड़ के बाकी सारे पाप मैंने किया गया। एक साढ़े उन्नीस साल का लड़का। बट जब यीशु मेरे लाइफ में आया, उसने मुझे नई जीवन दिया, उम्मीदें दिया, होप दिया, इस सब चीज को मिटा दिया। मुझे गिल्ट का कोई फीलिंग नहीं आया। आता है शैतान करने, मैं डांटता हूं बात, और मैं ब्लेस्ड व्यक्ति हूं, मैं ऑलरेडी धुल चुका हूं। और मेरे जैसे प्रॉब्लमेटिक बंदे को यीशु ने क्या किया? क्या किया? अपनाया। बट एक धरती का बंदा क्या बोलता है? आप कितने लोग कर्जे वाले बंदे के साथ दोस्ती रखना चाहता है? कर्जे वाले बंदे के साथ दोस्ती रखेगा, हर दूसरा दिन वो क्या करता है? भाई जरा दो सौ रुपए दो, पांच हजार दो, दस हजार दो, यही पूछता रहेगा ना। आप दोस्ती रखना चाहते हो, बट यीशु आपके साथ दोस्ती रखना चाहता है और आपको अपना लिया, दोस्ती नहीं, आपको अपना लिया, रिसीव कर लिया as a wife, as a son, as a daughter, आपको ले लिया परमेश्वर ने। ये सब लहू उस सैल्वेशन के द्वारा करता है। समझ आ रहे हो आपको? फॉलो कर रहे हो? फॉलो कर पा रहे हो?
मुझे किसी पास्टर ने बोला हरियाणा Punjab का लोग इनको गहरी बात आप सिखा नहीं सकता, उनको इच्छा नहीं है। ये मैं चाहता हूं मैं झूठ स्थापित करूंगा, हरियाणा Punjab के लोगों को गहरी बात सिखाएंगे, आप सीखेंगे भी। ये पास्टर बोला मेरे को गहरी बात तो नॉर्थ में किसी को सीखना ही नहीं चाहता। मैंने बोला गलत है, गहरी बात आप सिखाओ आप सीखेंगे। केवल ऊपर ऊपर की बात नहीं, आपको नीचे अंदर अंदर भी जाके आपको सीखना लेने आशीष अनुग्रह। केवल ऊपर ऊपर बात सीखना है आपने, ऊपर ऊपर की बात सीखना है। आप गहरी सीखना चाहते हैं ना। बिरयानी खाया आपने कभी? बिरयानी खाया? उसके ऊपर क्या डालते हैं? हाँ? क्या डालते हैं? धनिया। उस टाइम जो सब्जी रेट कम है उसकी सलाद काट के, प्याज रेट ज्यादा तो कम, खीरा। और किसी को म-, पनीर पसंद हो या मट-, चिकन पसंद हो, ये पीस कहां मिलता है? कहां मिलता है? वो नीचे जाना पड़ेगा ना, ढूंढना पड़ेगा तब। ऊपर ऊपर क्या मिलेगा? धनिया ही मिलेगा, प्याज मिलेगा, मिर्ची मिलेगा, बस यही मिलेंगे। अब ऊपर ऊपर की बात है, आप गहरी जाके उसमें से खजाना निकालना चाहते हो। परमेश्वर के वचन जैसे लहू की बात है, सीरियस बात है, थोड़ा डीप बात है, आप नीचे जाएंगे खजाना निकाल के आएंगे। क्योंकि जैसे आप लहू का प्रचार आप सीखते रहेंगे, उसकी, उसकी जिंदगी आपकी लाइफ में बहता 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 रहेगा। आमीन। सो धोखे शुद्ध करता है, माफी देता है, और आप जैसे मुझ जैसे पापी व्यक्ति के साथ क्या करना चाहते हैं वो प्रभु यीशु अपनी लहू के द्वारा धोखे शुद्ध करने के बाद आपको क्या करना चाहता है? रिलेशन बनाना चाहता है परमेश्वर। हमारे लाइफ में इतनी बड़ी प्रॉब्लम्स चलता है, बहुत सारे लोगों के लाइफ में कोई आपके आसपास भी नहीं आना चाहता। आपकी, आपका नाम नहीं ले रहा हूं, किसी के जिंदगी में पुलिस केस चल रहा है, पंगा चल रहा है, आप उसको फोन करने के पहले क्या सोचेंगे? क्या सोचेंगे? भाई अभी फोन किया तो ये मुझे हेल्प ना मांगे, आ, टेक्निक do not disturb डाल दी, उसका फोन उड़ा दिया, नंबर मोबाइल मैसेज आया व्हाट्सएप उसका हेल्प के लिए, हमने वो पढ़ा नीचे मैसेज में, बट खोल के नहीं देखा, खोल के देख ले तो ब्लू टिक आ जाए, बोल तो सकता ना मैंने देखा नहीं। परमेश्वर आपके साथ इतनी परेशानी ट्रबल में वो रिलेशन बनाना चाहते हैं। यही है Jesus क्राइस्ट, यही है Jesus क्राइस्ट, यही है आपकी Jesus और मेरी Jesus. और रोमन्स 5:8, बुक ऑफ रोमन्स अध्याय 5:8,
परंतु परमेश्वर हम पर अपने प्रेम की भलाई इस रीति से प्रकट करता है कि जब हम पापी ही थे तो भी मसीह हमारे लिए मरा।
आपकी बाइबल में क्या लिखा, पढ़ लीजिए सब मिलके।
परंतु परमेश्वर हम पर अपने प्रे-, अपने प्रेम की भलाई इस रीति, इस रीति से प्रकट करता है कि जब हम पापी ही थे, पापी ही थे,
परंतु परमेश्वर हम पर अपनी प्रेम की भलाई इस रीति से प्रकट करता है, जब हम शुद्ध थे, जब हम अमीर थे, जब हम ताकतवर थे, जब हमारे पास सब रिश्ता बनाने आते थे, जब हमारा नाम चलता था, या जब हम, जब हम कमजोर थे, पढ़ो, जब हम कमजोर थे, जब हम गरीब थे, जब हम बीमारी में थे, जब हम परेशानी में थे, जब हम कर्जों में थे, जब हम जादू टोने की पावर के नीचे थे, तब भी यीशु ने हमारे लिए रिश्ता बनाया।
पापी ही थे, जब हम कमजोर कम कर
हर रिलीजियस स्थान में छोड़ो, रिलीजियस स्थान छोड़ो, आपका एक रिलेटिव का शादियाँ चल रहा है, हजार लोग को इनविटेशन है, अमीर लोग भी आ रहे हैं, गरीब लोग भी आ रहे हैं। सच बताना, सच इस देश में चलता है। और रिश्तेदार किसको ज्यादा अटेंशन देता है, कौन सी बंदा आने के टाइम में वो सामने खड़े होके welcome करना चाहता है? हाँ बताओ, रियलिटी है। एक आया पैदल, दूसरा आया फेरारी में, मर्सिडीज में, बोले अरे भैया आया जी, बड़े भैया आया, वो चाचा का लड़का आया जी, बहुत वकील साहब है, चलो उनको रिसीव करते हैं। बट यीशु ने बोला जब आप कुछ भी नहीं थे तब भी वो आपके साथ रिश्ता बनाना चाहता है।
आमीन,
प्रभु का दिल तब टूटता है जब आप आशीष में, अनुग्रह में, बरकत में, अनुग्रह में जाता है, उसके बाद आप सेवा में, टाइम देने में, आराधना में, अटेंडेंस में, अ, सब चीज में आप कम करना शुरू करते हैं, तब उसका दिल टूटता है, क्योंकि आपके पास कुछ था नहीं तब भी परमेश्वर आपके साथ रिश्ता बना रहा है।
आमीन।
लूक अध्याय 4:18, बुक ऑफ लूक अध्याय 4:18, बुक ऑफ लूका अध्याय 4:18।
प्रभु का आत्मा मुझ पर है, इसीलिए कि उसने कंगालों को सुसमाचार सुनाने के लिए मेरा अभिषेक किया है और मुझे इसीलिए भेजा है कि बंदियों को छुटकारे का और अंधों को दृष्टि पाने का सुसमाचार प्रचार करूँ और कुचले हुओं को छुड़ाऊं।
इसमें लिखा गया यीशु मसीह आया गया क्रिश्चियनिटी धर्म बनाने के लिए, यीशु आया गया पैसा देकर धर्म परिवर्तन करने के लिए। या क्या लिखा गया? क्या लिखा गया?
कंगालों को सुसमाचार सुनाने,
और, और
बंदियों को छुटकारे देने के लिए, छुटकारा देने के लिए।
बंदियों को, बंदी कहाँ पे होता है? जेल में होता है। मैंने संडे बोला ना आपको, हमारी पुराने, अ, जब हम बेसमेंट Church में बैठते थे, सामने एक बाल सुधार केंद्र होता था। बच्चे, छोटे बच्चे जिन्होंने गलती किया, अब बोलते हैं 6-7 साल का बच्चा है जी माफी दो, 6-7 साल का बच्चे को भी माफी नहीं, उसी को भी उठा के जेल में डाला गया। बट यीशु ने बोला उन कैदियों को बंदी गृहों से छुड़ाने के लिए, नशे का, आपने नशेड़ियां बहुत सारे भाइयां बहनें बोल के सुना होता ना, मैं दारू छोड़ना चाहता हूं बट मेरे से ये तो, मेरे से ये तो हो ही नहीं रहा।
नहीं हो रहा।
मैं नशा छोड़ना चाहता हूं, मेरे से ये तो, मैं बेविचार छोड़ना चाहता हूं, ये तो हो, वो किसमें है? वो बंदी गृह में। बट यीशु जब उसके लाइफ में आता है, उस नशे से, उस परेशानी से, उस ट्रबल से उसको उठा के बाहर ले आता है। Only Jesus can do it, only. मैं अपनी एक्सपीरियंस से कह रहा हूं, सारे पापों से यीशु से निकाल के लेके आया। मैं अपनी आंखों के सामने, मेरी फादर लो दिन में तीन पैकेट सिगरेट पीता था, फूकता था, तीन पैकेट। मैंने दे वो, वो चिमनी, चिमनी से, जैसे जहां चिमनी से फैक्ट्री में देखा ना आपने, धुआं निकलता है, बाबूजी से धुआं ही निकलता था सुबह से शाम तक, बट उनको छुड़ा दिया परमेश्वर ने।
आमीन।
मैंने फिर मैं उनके साथ चौबीस घंटा रहता, मेरे को पता है सचमुच में परमेश्वर ने इनको डिलीवरेंस दिया, छुटकारा दिया।
आमीन।
वो अपनी बीस तीस साल की उम्र में शुरू किया होगा आदत, बट पचास पचपन में आके प्रभु यीशु में आया, उस टाइम उन आदतों से बाहर आ गया। आपका कितनी भी पुरानी बीमारी हो, कितनी भी पुरानी नशा हो, कितनी भी पुरानी एडिक्शंस हो, यीशु आपको छुड़ा सकता है through the blood of Jesus.
आमीन। आमीन।
यही तो सैल्वेशन होता है, यही तो उद्धार होता है जब आप खुदा यीशु में आएंगे। आ लोग, ये शैतान का सबसे बड़ा झूठ है, धर्म परिवर्तन करवा रहे, पैसा दे के करवा रहे। कौन कराएगा काम? धर, हिंदुस्तान में हमारे इधर संडे देखो, आज देखो, मसीहा है, दो लाख पांच लाख, ये हो सकता है, पॉसिबल है। पैसा पूरा होता हम तो शीट अभी फटाफट खरीद लेता, हम हर हफ्ते जोड़ते हैं, कर लेते हैं। सो वो झूठ है हमें खत्म करने के लिए, हमें हमारी आंखों को बंद रखने के लिए। परमेश्वर यीशु इस चीज के लिए नहीं आया, वो आपको नई जीवन देने के लिए आया। बोलो पड़ोसी को, यीशु आपको नई जीवन देने आया। बोलना मेरे लिए, बोलना बहन, आप बोल नहीं रहा होता, हो सकता है वो, वो भाई जो बैठा होगा वो रिसीव, बोले यीशु तुझे नई जीवन देने आया। यीशु आपको नई जीवन देने आया, आपको आप, आपकी बंदी ग्रहों से बाहर लेके आने के लिए उसके लहू के द्वारा इसी काम के लिए आया। Jesus आपको लाइफ देना चाहता है, जिंदगी देना चाहता है, आपको नई आशीष अनुग्रहों के साथ भरना चाहता है परमेश्वर।
आमीन।
आपको नई, आप प्रोक्लेम करो जब यीशु का ग्रेस को, दया को सारे ब्लेसिंग के साथ वो आपको भरना चाहता है, धोके शुद्ध करना चाहता है और आपको हेवन में एंट्री देना चाहता है। पिछले हफ्ते मैंने संडे, अगर आप ऑनलाइन Church में था, आपने सुना होगा, आपने ना अमेरिका देखा ना यूरोप देखा, बट एक जगह आप हंड्रेड परसेंट देखोगे। कौन सी जगह?
स्वर्ग।
स्वर्ग। कितने लोगों को कॉन्फिडेंस है देखोगे?
बैप्टाइज्ड हो? नहीं देखेंगे फिर। क्यों? बताता हूं, बताता हूं। हमारी नागरिकता कहां का है? नागरिकता हमारा कहां का है?
भारत,
हाँ, अरे हिंदुस्तान का है ना, भारत का है ना अपना। आप अमेरिका में जाएंगे, आप उधर वोट कर पाओगे? क्योंकि हम उधर के नागरिक है नहीं। तो इस देश का आपको अमेरिका का फैसिलिटीज एंजॉय करना है तो उधर का क्या बनना है?
नागरिक बन।
नागरिक बनना है। इसी कारण आपको स्वर्ग का नागरिक बनना है। यीशु मसीह जाने के पहले अपने चेलों को कमांड किया, जाओ मेरे सुसमाचार सुनाओ और पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो, मेरा चेला बनाओ। नहीं तो यीशु बोल सकता है ना, जाओ प्रचार करके आओ। परमेश्वर ने कमांड दिया, बपतिस्मा लो और पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से और मेरा चेला भी बनाओ। आप फिर आपको उसका नागरिकता आपको मिलेंगे। और ग्रेट व्यक्ति Jesus जी उठा मरने से, जी उठा ना यीशु मसीह, और पानी में चलता है ना यीशु मसीह, बाइबल में है ना।
यस, यस,
और पांच रोटी और कुछ मछलियां देते हैं उसको हजारों पांच दस हजार लोगों को खिलाता है ना यीशु मसीह।
यस,
अमेरिकन प्रेसिडेंट से तो आपका मुलाकात हुआ नहीं ना, हिंदुस्तान का पीएम से फोटो में देखता है अलग बात है, बैठ के आमने सामने डेली बात तो नहीं होता, बट एक ग्रेट व्यक्ति Jesus क्राइस्ट, उसके साथ आपका मुलाकात होता है डेली, और हो भी सकता है फेस टू फेस भी हेवन में।
यस,
तो आपको ये सब चीज through the blood of Jesus he possible है। सैल्वेशन, उद्धार, ग्रेट मिरेकल इसलिए कहता है क्योंकि उस ग्रेट Jesus से आपका मुलाकात होगा। और आप जब उसका सेवा में उसकी, उसकी, उसके साथ उस रिलेशनशिप में बनाएंगे, परमेश्वर के साथ आपका रिलेशन हो सकता है, होगा, हो सकता है नहीं होगा, 101%। ये सारे पॉसिबल किससे होगा? उसके लिए क्या चाहिए? उद्धार चाहिए। उद्धार कौन देगा?
यीशु मसीह।
यीशु देगा। और परमेश्वर को पुकारना पड़ेगा मेरा दिल भी। मेरा विश्वास है जब ये ब्लड की प्रचार, पावर ऑफ ब्लड है, ब्लड पावर हम सीखते जा रहे हैं और आपकी लाइफ में उसकी पावर रिलीज होगा, क्योंकि ताकत और किसी में चीज में नहीं ना, प्रचार में ताकत है। रेनार्ड बोंगे सुना होगा ना आपने, रेनार्ड बोंगे का नाम, जो अफ्रीका में बड़े-बड़े क्रूजेड किया।
यस।
एक बार, अ, उनका प्रचार के बीच में लोग हील होना शुरू हो गया, तो परमेश्वर ने उनको बोला मैं वेट करता हूं, कभी प्रचार कब खत्म हो मैं अपने काम शुरू करें। तो प्रचार से नहीं बचा, हम बता सकते हैं आपको, समझा सकते हैं, परमेश्वर का लहू में पावर है। परमेश्वर का लहू में आपको उसको पुकारना है, आपकी शरीर में आना है। और आज आप हील होंगे, डिलीवर होंगे, आएंगे अपनी पैरों में पुकारेंगे। आज, आज, आज यीशु का लहू को पुकारेंगे। आज blood power, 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 उसकी लहू को पुकारेंगे आपके ऊपर, मेरे ऊपर हम, और आपके साथ जुड़े हुए हर चीज के ऊपर। आराधना और प्रार्थना में जाने के पहले कल से 15 दिन आप फास्ट करेंगे, उपवास करेंगे। कल से 15 दिन, कल से उपवास कैसे करना किसी को पता नहीं उपवास कैसे करना है, मैं बताता हूं। उपवास करने के लिए आपके सामने खाना, छोले भटूरे कुलचे आएंगे, आपको बोलना है ना खाऊंगा नहीं। उपवास कैसे करना है? खाने को क्या बोलना है? सिंपल है। उपवास कैसे करना है? हमारा देश वाला उपवास नहीं, मेरा बहुत सारे रिलेटिव होते उपवास है, बोलते हैं आज मैं केवल फ्रूट खाऊंगा। बोलते हैं कौन सी उपवास है? आज मैं केवल आलू खाऊंगा, आज मैं आ, क्या गेहूं नहीं खाऊंगा। वो नहीं उपवास, वो फा-, वो डाइटिंग है। उपवास मतलब खाना नहीं खाना। आप चार बजे तक कर सकते हैं, छह बजे तक कर सकते हैं। चाय एक आध पी सकते हैं, जूस एक आध पी सकता है। जूस मतलब वो नहीं है जो खाना है वो सब मिक्सर ब्लेंडर में डाल के पी लिया, उस, वो उसकी बात नहीं करो उपवास है। हम ढूंढते हैं ना रास्ता। पानी पीने आपने ड्राई फास्ट नहीं करना, आपने हैबिट नहीं है ड्राई फास्ट नहीं करना। मैंने कभी तक किया नहीं dry fast, night day night fasting किया, तीन दिन कंटिन्यूस बिना खाने खा के किया, पानी पिया, चाय पिया। बट आप छह बजे खोल सकते हैं, चार बजे खोल सकते हैं, चार बजे चाय पी सकते हैं। प्रार्थना के साथ टाइम स्पेंड करना। और Church की फेसबुक में, यूट्यूब में हर दिन का प्रेयर जो, जो जिस चीज के ऊपर आपको मनन करना है वो भी अपडेट होगा। कल का स्पिरिचुअल एनलाइटमेंट, आत्मिक ज्ञान को बढ़ाने के लिए आप उपवास कर दीजिए पंद्रह दिन। अगर आप Church की, बस खेल शुरू हो गया भाई, इसको छुटकारा मिले। पहले पहला स्पिरिचुअल एनलाइटमेंट के लिए प्रार्थना करना है आपने, मेरा आत्मिक ज्ञान बढ़े, मेरा आत्मिक ज्ञान बढ़े। जितना आप आत्मा में ग्रो होंगे उतना आप शरीर में, फाइनेंस में, हर एरिया ग्रो होंगे। हर दिन Temple of the Most High God Church अगर आपने फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज लाइक नहीं किया, लाइक करो, फॉलो करो। यूट्यूब में भी आपको अपडेट्स मिलेगा। अलग-अलग दिन कौन सी कौन सी सब्जेक्ट है, सुबह छह बजे वो शेड्यूल होगा, अपडेट होगा, आप देख सकते हैं आज कौन सी सब्जेक्ट के ऊपर है। अगर आप वर्शिप टीम में हो, Church का वॉलंटियर हो, कोई भी टीम में मेंबर हो, आपने करना ही करना है। आपको स्पिरिचुअल पावर नहीं है, आप सेवा करेंगे कोई काम का नहीं होगा। वो आराधना हो, सेवा हो, खाना हो, हर डिपार्टमेंट में आप सेवा कर रहे हो, छोटा बड़ा आपको करना ही करना है। कम से कम आपने इस पंद्रह दिन को करना ही है। अब ना गर्मी है अभी ज्यादा, ना ठंड है, ये बेस्ट टाइम है आप करने के लिए। ये, ये टाइम बेस्ट टाइम है। सो ये एज ए Church अलग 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 सब्जेक्ट के लिए फिफ्टीन डेज हम उपवास करेंगे और प्रार्थना करेंगे। हालेलुया। कौन कौन कर रहे हैं उपवास? एक दिन, दो दिन, चार दिन, पांच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन। पंद्रह दिन कौन कौन कर रहे हैं? मैं भी कर रहा हूं, मेरे साथ है आप। चलो मिलके हम उपवास करेंगे।
और इस संडे oil से प्रेयर होगा, ले हैंड होगा, वो ले हैंड भी पुलपिट पे होगा। आपकी फाइल जिस जिस इश्यूज है वो सब ले आएंगे। मैं पिछली थर्सडे मेरी स्पिरिचुअल फादर की Church में था, oil लेके गया था मैंने, वही oil से जो लेके गया उसी से आपके ऊपर भी प्रेयर होगा। सो पुलपिट पे होंगे, फ्रेंड्स फैमिली सबको बताना, टाइम लेके हम सबके लिए प्रार्थना करेंगे। मैं ज्यादा टाइम स्पेंड करूंगा आपके लिए इंडिविजुअली सबके लिए प्रार्थना करने के लिए। तो इस संडे मिलेंगे परमेश्वर के प्रेजेंस में। दो चीज, दो अनाउंसमेंट आपको याद रखना, क्या क्या? उपवास, फास्टिंग करना है आपने, 15 दिन से शुरू करना है। और उपवास करने के टाइम में आपको भूख लगेगा, उपवास करने के टाइम आपको, और कल सुबह से आपके घर पे कोई ना कोई अच्छा अच्छा खाना लेके आना शुरू हो जाएगा, बता रहा हूं मैं आपसे। और जो खाना जब आप उपवास करते हैं, जो खाना आपको पसंद नहीं है वो भी देके आपके मुंह से पानी आ जाएगा। मुझे समोसा पसंद नहीं है, बट फास्टिंग खत-, फास्टिंग चलने का टाइम समोसा भी देके लगता है आ, खाएंगे समोसा, आई डोंट लाइक इट, उसमें कोई कमी पेशी आ रही है, मेरे पर्सनल वो है, मेरे को पसंद नहीं है। सो आपको वो भी देखे, आपका कोई ऐसे खाना होता है ना, सबको कोई खाना पसंद नहीं है, वो भी आपको उस दिन क्या होंगे, पसंद आएगा। ये होता है, नॉर्मल सी बात है। और दोपहर के बाद सिर दर्द होगा, सिर दर्द होगा, नॉर्मल सी बात है। ऐसे लगेगा फॉगिंग, ब्रेन फॉगिंग, दिमाग काम नहीं कर रहा, नॉर्मल सी बात है। पानी पिए और चाय पिए, जूस पिए, दो चार दिन आपको सपोर्ट लेना पड़ेगा, उसके बाद आदत हो जाएगा। तो फास्टिंग करने आपने हर इस बार फर्स्ट टाइम करके देखो, करो, शुरू करो। मेरे साथ Church में शुरू के दिन से लोग हैं फास्टिंग उन्होंने जिंदगी में सुना ही नहीं बहुत बार, बट लोगों ने फास्टिंग शुरू कर दिया और ब्लेसिंग्स में एंटर हुआ। तो आप फास्टिंग करो और आशीष में, अनुग्रह में जाएंगे।
परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग को सुनने के लिए, अनाउंसमेंट और अपडेट के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि Church के न्यू अपडेट आप सबसे पहले जान सकें।